Pathaan, कबीर, Tiger, जिम या फिर Khalid, कौन है बेस्ट एजेंट? कौन सा कैरेक्टर मुझे अभी तक Spy Universe के अंदर सबसे ज्यादा पावरफुल लगा, आइए बताता हूँ। एंड हाँ, सिर्फ मेल ही नहीं बल्कि फीमेल कैरेक्टर्स को भी मैंने इसमें ऐड किया है। ये Top 8 एजेंट्स की लिस्ट है जिनको मैंने कुछ पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए रैंक किया है, जैसे कि इनकी motivation, physical abilities, relationship with other characters, loyalty, level of secrecy, few other skill set and सबसे मेन पॉइंट मेरी पर्सनल चॉइस। तो चलिए मुद्दा शुरू करते हैं, बट उससे पहले रिमाइंडर कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो। तो अब नंबर 8 पे मैं रखना चाहूंगा वॉर मूवी से सौरभ को। बहुत तगड़ा कैरेक्टर था यार ये, एंड I think इस यूनिवर्स का सबसे मोस्ट अंडररेटेड कैरेक्टर। हालांकि ये वॉर मूवी का मेन विलन ही था, बट इसको पहचान मिली है Tiger श्रॉफ के नाम से। लेकिन हाँ, इस कैरेक्टर के पास काफी सारी क्वालिटीज थी। लगभग एक टाइम पे तो इसने हराई दिया था कबीर को, बट कबीर भी Khalid की उसे कमजोरी के बारे में जानता था कि उसकी जो राइट आई है उस पर ब्लाइंड स्पॉट है, सिर्फ इसी वजह से बच गए, वरना कबीर का भी गेम ओवर था। मूवी के अंदर हमें देखने को मिला कि सौरभ एक काफी अच्छा पार्कोर एथलीट था and hand to hand fight combat में भी काफी ज्यादा पावरफुल था। बस इस कैरेक्टर का हमें स्क्रीन टाइम थोड़ा सा कम देखने को मिला है, वरना इसके बारे में काफी कुछ डिस्कवर किया जा सकता था। नंबर 7 पे मैं रखना चाहूंगा रूबीना को, प्लेड बाय दीपिका पादुकोण। ये एक ऐसा कैरेक्टर मैं कहूंगा इस लिस्ट के अंदर जिसपे यकीन करना लगभग मौत को बुलावा देने जैसा है। आई मीन सच में भाई, इस पे यकीन करने से अच्छा है कि दुश्मन को बोलो कि आके मुझे मार दे, पता नहीं कब आखिरी पॉइंट पे आके काट के चली जाए। बाकी हाँ, ओवरऑल देखा जाए तो काफी सेक्सी कैरेक्टर है, कुछ जगह शार्प माइंडेड भी है, काफी सीक्रेटिव है एंड फाइट वगैरह करना भी काफी अच्छे से जानती है। लेकिन मेरी शिकायत इसको लेके ये है कि मूवी के अंदर जो इसकी कैरेक्टराइजेशन है वो मुझे थोड़ी सी कंफ्यूजिंग लगी, मतलब कुछ सडन चेंजेस देखने को मिलते हैं कैरेक्टर के अंदर। सो I hope कि अगली मूवी के अंदर इसको और अच्छे से समझने का मौका मिलेगा। अगली है Tiger जिंदा ऐसे जोया, इस पूरे यूनिवर्स की सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट फीमेल कैरेक्टर। ये एक आईएसआई एजेंट है, बट मूवी के अंदर इसका चक्कर Tiger भैया से चल जाता है और फिलहाल इन दोनों के एक बच्चा भी है, क्या पता थर्ड पार्ट आने तक एक और हो गया हो। बट एनीवेज के बारे में सबसे खास बात जो मुझे लगती है वो ये है कि ये काफी अच्छी कॉम्बैट फाइटर है, साथ ही टीम को लीड भी काफी अच्छे से करना जानती है। फीमेल कैरेक्टर होने के बाद भी इसके सामने चाहे 2 विलन हो या फिर 10 या फिर 20, ये सबको मार के दम लेगी। Tiger की सबसे बड़ी कमजोरी भी है, बट साथ ही उसका सबसे बड़ा सपोर्ट भी। अब आते हैं Top 5 कैरेक्टर्स पे and number 5 goes to Khalid. ये है Khalid और नंबर 8 पे था Saurabh. I mean this is real Tiger Shroff वाला कैरेक्टर, तो इसको लेके कंफ्यूज मत होना। अब देखो, वैसे तो हर एंगल से सौरभ की टक्कर का था, फिर चाहे वो हैंड टू हैंड कॉम्बैट हो या फिर वेपन का यूज करना हो, बट इसमें जो एक्स्ट्रा पॉइंट्स ऐड होते हैं वो है लॉयल्टी एंड इमोशंस। ये जानते हुए कि इसका बाप गद्दार था, ये फिर भी देश की सेवा करने के लिए तैयार था और बस इसी कोशिश में था कि इसके बाप का दाग जो इस पे लगा है उसे मिटा सके। ये कैरेक्टर फिलहाल पूरे Spy Universe के लिए मिस्ट्री बना हुआ है और वो इसलिए क्योंकि कुछ कंफर्म नहीं कह सकते कि जिंदा या फिर मर चुका है। बट मैं दिल से चाहूंगा कि इस कैरेक्टर को किसी न किसी तरह वापस लाया जाए। नेक्स्ट Pathaan. इस कैरेक्टर की सबसे अलग बात यह कि इसको ज्यादा और पावर नहीं दिखाया है। हाँ मतलब दिखाया भी गया है, बट साथ ही जो एक कमजोर साइड होती है वो भी देखने को मिलती है। सिर्फ ऐसा नहीं है कि जो हीरो है वो विलन्स को मार रहा है ना, बल्कि पिटता भी उतना ही है। और इसको मैं पॉजिटिव साइड से ही देखता हूँ, इससे कैरेक्टर थोड़ा ज्यादा रिलेटेबल और ग्राउंडेड लगता है। बट सिर्फ एक प्रॉब्लम मुझे इसके अंदर लगी और वो ये है कि यार ये बंदा काफी जल्दी रुबीना के जाल में फंस गया, वो भी सिर्फ एक नहीं बल्कि 2 बार। इतनी आशिकी भी सही नहीं है यार। इसके अलावा Pathaan की फाइटिंग स्किल्स काफी इंप्रेसिव है, specially hand to hand combat. लेकिन अब नंबर 3 पे जिस कैरेक्टर को मैंने रखा है उसको देख के आपको थोड़ी सी हैरानी हो सकती है, बट आप में से मैक्सिमम लोग भी इस बात से एग्री जरूर करेंगे कि जिम कहीं ना कहीं Pathaan पे काफी भारी था।
Pathaan review वाली वीडियो में मैंने कहा था कि यार Pathaan को देख के मजा आता है, Pathaan is great, but Jim ने आग लगा दी थी और ये पॉइंट इस मूवी की क्वालिटी काफी बढ़ा देता है। जिम भी किसी टाइम पे रो एजेंट हुआ करता था और कर्नल ने Pathaan मूवी में एक बात कही है कि कबीर एंड जिम ये दो उनके टॉप एजेंट्स हुआ करते थे और यही बात जिम का कैरेक्टर मूवी के अंदर दिखाता भी है। ये बंदा बेखौफ है, क्लियर माइंडेड, टेक्नोलॉजी, वेपन्स का यूज करना जानता है, कोई फालतू लड़की बाजी का चक्कर नहीं, और एक बार जो इसने सोच लिया वो करके ही रहता है। वैसे अगर आप थोड़ा सा और ध्यान दोगे तो आपको ये पता चलेगा कि कबीर एंड जिम इन दोनों कैरेक्टर्स के अंदर काफी सारी सिमिलरिटीज हैं। बट अब अगर उतना डीप बात करने लगे तो वीडियो ज्यादा लंबी हो जाएगी, इसीलिए फिलहाल नंबर टू पे आते हैं Kabir. Again same as Jim, इसकी भी कोई खास कमजोरी नहीं है, बल्कि इस भाई ने तो अपना मिशन पूरा करने के लिए ही लड़की दाव पे लगा दी थी। ये देश को बचाने के लिए खुद अपनी टीम एंड सीनियर्स के खिलाफ जा सकता है और इस बात से भी कोई मना नहीं करेगा कि कबीर इस पूरे Spy Universe का सबसे good looking and sexy character है। अब यार इसको प्ले भी तो किसने किया है वो भी तो देखो, खुद Hrithik Roshan, world's most handsome man. Hand to hand combat से लेके relationship, dedication, loyalty, level of secrecy and physical abilities सभी एंगल से काफी पावरफुल है कबीर। इसमें तो यार मैं एक स्पेशली मूवी देखना पसंद करूंगा, कुछ prequel type. And finally number one पे ऑफ कोर्स Tiger. इस कैरेक्टर को मैंने नंबर वन पे रखा है, इसका एक मेन रीजन मैं आपको बताता हूं, और वो ये है कि इसको हम दो मूवीज के अंदर देख चुके हैं। एक था Tiger एंड Tiger जिंदा है, और इन दोनों मूवीज से जो Tiger की कैरेक्टराइजेशन है वो काफी इवोल्व हुई है, इसके बारे में काफी कुछ जानने को समझने को मिलता है। हालांकि टू बी ऑनेस्ट पिछले चार पांच साल में सलमान की जो भी मूवीज आई हैं वो मुझे सच में बिल्कुल भी पसंद नहीं है, लेकिन Tiger सीरीज में दम है भाई। ये कैरेक्टर जब सिर्फ कुछ बंदों की टीम लेके दूसरे देश जाके नर्सेज को छुड़वा सकता है तो सोच लो क्या जिगरा होगा। प्लानिंग से लेके टीम वर्क सब काफी अच्छा करता है Tiger, और हाँ इसके लड़ने का स्टाइल भी दूसरे कैरेक्टर से अलग है। बाकी ये तो मेरे पर्सनल ओपिनियन है, आपको क्या लगता है, आपका कौन सा कैरेक्टर फेवरेट है, मुझे कमेंट करके बताओ। Spy Universe को और डिटेल में समझना है तो ये रही video, watch it. I will see you in the next video, bye.